Hello guys, welcome back to our channel No Principle और आज का हमारा टोपिक है English का chapter number 8 A Game of Chance चलिए शुरू करती हैं before you read Have you ever won anything in a lucky dip or other such game of chance? Do you like such games? इसमें कहा गया है कि क्या आपने कभी किसी दुकान पर जाकर कोई game खेला है जिसमें lucky draw वगरा निकलते हों और क्या आपको ऐसे games खेलना पसंद है? ये chapter उसी के उपर है तो चलिए शुरू करते हैं Every year on the occasion of Eid there was a fair in our village हर साल Eid के मोके पर हमारे गाव में मेला लगता है Eid was celebrated only one day but the fair lasted many days जो Eid है वो तो सिर्फ एक दिन होती है पर जो मेला है वो कहीं दिनों तक चलता है Tradesmen from far and wide came there with all kinds of goods to sell यहां पर बहुत दूर दूर से व्यापारी आते हैं अपना समान बेचने के लिए You could buy anything from a small pin to a big buffalo और आप एक छोटी सी सोई से लेकर एक बड़ी भैस तक कुछ भी यहां खरीद सकते हैं अंकल टुक मी टू दा फेर अंकल मुझे इस मेले में लेकर गए भाईया who worked for us at home came with us जो भाईया हमारे घर पर काम करते हैं वो भी हमारे साथ आई अंकल मेला था में कराउड थी भीड थी वहां पर उनके कुछ दोस्त आयुए थे अंकल के तो उन्हें मिले वे चाहते थे कि अंकल उनके साथ कुछ समय बिताए अंकल आसक्ड मी वैदर आई वुड लाइक तो लूक आराउंड दा फेर विद भाईया तिल ही कम बैक अंकल ने मुझसे कहा क्या मैं अपने दोस्तों के साथ भूमा हूँ तब तक क्या तुम भाईया के साथ मेला देखोगे I was happy to do that मैंने कहा हाँ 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 अंकल जी क्यों नहीं जरूर अंकल वांड मी नाइधर to buy anything nor to go too far out while he was away अंकल ने मुझसे कहा कि तुम कुछ भी नहीं खिरिदोगे जब तक मैं नहीं आता और ना ही जादा दूर जाओगे I promised that I would wait for him मैंने उन्हें promise किया कि मैं उनका इंतजार करूँगा भाईया and I went from shop to shop भाईया और मैं एक दुकान से दुसरी दुकान पर गए There were many things I would have liked to buy वहाँ पर बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जिने मैं खरीदना चाहता था But I waited for uncle to return पर मैं अंकल जी के वापिस आने का इंतजार कर रहा था Then we came to what was called the lucky shop तब हम एक ऐसी दुकान पर पहुंचे जिसे किसमत की दुकान कहते हैं Lucky shop The shopkeeper was neither young nor old और जो वहाँ पर वो दुकानदार था वो ना तो ज़्यादा बूड़ा था और ना ही जवान था He was a middle-aged man वह एक middle-aged का आदमी था Like 40 to 50 years के बीच का He seemed neither too smart nor too lazy वह ना तो ज़्यादा smart लग रहा था और ना ही ज़्यादा आलसी था He wanted everybody to try their luck वह चाता था कि हर कोई अपना luck अपनी किस्मत try करे There were discs on the table With numbers from 1 to 10 facing down वहाँ पर 1 से 10 तक के number रखे हुए थे Table के उपर लेकिन उल्टे और उन में से कोई भी हमें जो 6 dice थे वो उठाने थे All you had to do was to pay 50 पैसा Pick up any 6 dices and up the numbers on the discs and find the total हमें क्या करना था प्चास रुपे पे करने थे एक बार खेलने के लिए और उन में से कोई भी 6 dice उठाने थे और जो भी उन पर number आते उन्हें total करना था The article marked with that number was yours और जो भी उन numbers को जोड़कर जो भी number बनेगा वो number जिस भी चीज़ के उपर लिखा होगा वो तुमारी हो जाएगी An old man paid 50 पैसा and selected 6 dices और तभी वहाँ पर एक बुड़ा अदमी आया और उसने 50 पैसे दिये और उसने 6 dices चुने He added up the numbers on them and found the total was 15 उन्होंने सारे numbers को जोड़ा और 15 number आ गया He was given the article marked 15 उन्होंने उसे वो article दे दिया मतलब कि वो चीज़ दे दी जिसके उपर 15 number लिखा था which was a beautiful clock जो कि एक सुन्दर घड़ी थी But the old man did not want a clock पर जो वो बुड़ा अदमी था वो घड़ी लेना नहीं चाहता था The shopkeeper obliged him by buying it back for 15 rupees तब उस shopkeeper ने कहा तो चलिए ठीक है मैं इसके बदले आपको 15 rupees दे देता हूं The old man went away very pleased और जो वो बुड़ा अदमी था वहाँ से वो लेकर चला गया Then a boy a little older than I tried his luck और तब वहाँ पर दुबारा से एक बच्चा आया जो जिसने अपने किस्मत को ट्राई किया He got a comb worth 25 पैसा उसने वहाँ से एक कंगी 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 का मतलब होता है कंगी जीती जिसकी value 25 पैसे दी The shopkeeper looked neither happy nor sad और जो shopkeeper दा वो ना तो ज़्यादा दुख्यू हुआ इस बास से और नहीं ज़्यादा खुश था He bought the comb from the boy for 25 पैसा उसने उस लड़के से वो comb पच्ची पैसे में ख्रीद ली The boy tried his luck again उस लड़के ने दुबार से अपना luck try किया He now got a fountain pen worth 3 रुपीज और तब उसने वहाँ से एक pen जीता जिसकी value 3 रुपे थी Then he tried a third time and got a wrist watch worth 25 रुपीज तब उसने एक बार और ट्राई गिया और उस बार वह wrist watch जो हम हाथ पर घड़ी पहनते हैं वह जीत ली जिसकी value 5 रुपे थी When he tried again he got a table lamp worth more than 10 रुपीज उसने सोचा कि एक बार और ट्राई करता हूँ और उसके बाद वह फिर से try किया तो वह एक table lamp जीत गया जिसकी value 10 रुपे थी The boy was happy and went away with a smile and a good deal of cash और उसके बाद वो लड़का महां से चला गया एक smile के साथ और बहुत सारे पैसे लेकर I went to try my luck too मैं भी अपना luck try करना चाहता था I looked at भहिया मैंने भहिया की तरफ देखा He encouraged me उन्होंने कहा हाँ हाँ कोई बात नहीं खेल लो I paid 50 पैसा and took 6 dices मैंने उन्हें 45 पैसे दिये और 6 dices चुन लिये My luck was not good पर मेरी किसमत इतनी अच्छी नहीं थी I got two pencils मैं सिर्फ दो पैंसिल जीता The shopkeeper bought them from me for 25 पैसा उस shopkeeper ने मुझसे वो पच्ची पैसे में ले ली I tried again मैंने दुबारा try किया This time I got a bottle of ink इस बार मुझे एक जो शाही शाही की डिप बी होती है वो मिली जिसकी value भी बहुत कम थी और जो shopkeeper दा उसने मुझसे फिर से वो पच्ची पैसे में खरीद ली I took a chance for the third time मैंने तिसरी बार fair try किया Still luck was not with me पर किसमत मेरे साथ नहीं थी I had hopes of winning a big prize and continue to try my luck again and again paying 50 पैसा each time पर मैं चाहता था कि मैं कुछ बड़ा जीतू और इसकी वज़े से मैंने दुबारा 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 मैं उसे पैसे देता गया और अपना luck try करता गया but every time I got a trifle पर हर बार मुझे छोटी मोटी चीज़ ही मिली trifle का मतलब होता है छोटी मोटी चीज़े जिनकी value बहुत कम होती है at last I was left with only 25 पैसा और आखरी कार मैंने सिर्फ आखरी में पच्ची पैसे ही जीते और जो वो दुकानदार था उसने फिर से मुझे दया दिखाई he said I could either play once more with 25 पैसा or settle the account then and there और उन्होंने मुझे कहा कि तुम पच्ची पैसे में एक बार ओर try कर सकते हो पच्चास पैसे की जाए तुम पच्ची पैसे में एक बार try कर लो और अपना account settle कर लो या तो तुम जीतोगे या हारोगे I played again and the last 25 पैसा also disappeared और मैंने एक बार fair try किया और जो मेरे पास पच्ची पैसे बचे थे वो भी चले गए people were looking at me लोग मेरी तरफ देख रहे थे some were laughing at my bad luck but none showed any sympathy बोस से लोग मेरी तरफ देख कर हस रहे थे पर किसी ने भी मुझे sympathy sympathy का मतलब होता है सहनुभूती सहनुभूती नहीं दिखाई भाईया and I went to the place where uncle had left us and waited for him to return उसके बाद भाईया और मैं उसी जंगा पर चले गए जहां अंकल हमें छोड़ कर गए थे और वो वहीं पर हमारा इंतजार कर रहे थे presently he came he looked at me and said और जब मैं वहाँ पर पहुंचा जब मैं वहाँ पर था खड़ा था तो अंकल ने मेरी तरफ देखा और कहा रशीद you look upset रशीद तुम दुखी क्यों हो दुखी दिखाई दे रहे हो क्या हुआ what is the matter क्या बात हुई I did not say anything मैं कुछ नहीं बोला भाईया told him what had happened भाईया ने उन्हें सारी बात बताई जो हमारे साथ हुआ अंकल was neither angry nor sad ना तो अंकल गुस्सा हुए और ना ही दुखी हुए he smiled with and he smiled and petted me वह हसे और मेरी पीट थप थपाई he took me to a shop and bought me a beautiful amaryla biscuits and sweets and some other little gifts और वो मुझे दुकान्स पर ले गए और मेरे लिए कमरेला, biscuits, मिठाईया और बहुत सारे छोटे छोटे गिफ्ट्स दिलवा कर दिये then we returned home तब उसके बाद हम गर वापिस आ गए back home uncle told me that the lucky shop man has made a full of me और जब हम गर वापिस पहुँचे तो अंकल ने मुझे बताया कि जो वो lucky shop वाला man था आदमी था, उसने तुमारा बेफकूब बनाया है no uncle, I said it was just my bad luck मैंने का नहीं अंकल ये तो मेरी सिर्फ एक बुरी किस्मत थी no my boy said uncle it was neither good luck nor bad luck अंकल ने कहा नहीं boy, नहीं मेरे बेटे ये ना तो तुमारा अच्छा लग था और नहीं बुरा लग था but uncle, I said I saw an old man getting a cloak and a boy getting two or three costly things लेकिन अंकल मैंने खुद देखाया अपनी आंखों से कि एक बुड़ा अदमी था जो बहुत ही महंगी cloak जीत कर गया और एक लड़का था जो बहुत सी चीजे वहां से जीत कर गया you don't know child, uncle said तब अंकल ने कहा कि बेटा तुम नहीं जानते they were all friends of the shopkeeper वो सभी उसी shopkeeper के दोस्त थे they were playing tricks to tempt you to try your luck वे सिर्फ तुमें उक्सा रहे थे टैंप का मतलब होता है उक्सा ना किसी को वो सिर्फ तुमें उक्सा हित कर रहे थे कि तुम अपना luck try करो they wanted your money and they got it वे चाते हैं थे कि तुम अपनी सारी money उन्हें दे दो और उन्हें ले भी ली now forget about it and don't tell anybody of your bad luck or your foolishness और तब अंकल जी ने कहा कि अब अपने बुरी किसमत के बारे में किसी को मत बताना और नहीं यह बताना कि तुम्हें बेफकु बनाया गया है वरना सब तुम पर हसेंगे so guys I hope आपको यह chapter अच्छा लगा होगा अगर आपको कोई problem है तो आप comment section में पूछ सकते हैं और हम इसके question answer करेंगे next video में book work भी करेंगे तो thank you so much like, subscribe and share my channel करेंगे करेंगे